Welcome है आप सभी का हमारे YouTube channel Indian mom life में। दिल को छू लेने वाली प्रेम कहानी, बेहतरीन दिल को छू लेने वाली प्रेम कहानी। दोस्तों, आज हम आपके लिए दिल को छू लेने वाली प्रेम कहानी लेकर आए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये love story पसंद आएगी। तो चलिए गाइस, कहानी स्टार्ट करते हैं, आप सभी को कहानी सुनाते हैं। दोस्तों, मेरा नाम अमन है। मैं एक मध्यम वर्गीय परिवार से हूँ। मेरे भी कुछ सपने थे जिसको पूरा करने के लिए मैं अपने गांव से शहर आया था, लेकिन शहर आने के बाद मुझे पायल नाम की एक लड़की से प्यार हो गया। मैं जिस जगह पे अपना रूम लिया था, ठीक उसी के बगल में पायल का घर था। पायल रोज़ सुबह साढ़े नौ बजे अपने कॉलेज के लिए घर से बाहर निकलती और मैं उसे अपने रूम की खिड़की से देखता रहता। अब मैं अपने सपने को छोड़ पायल के पीछे जाने लगा। पायल को देखकर मेरे दिल को बहुत सुकून मिलता था, मानो जैसे कोई खोई हुई कीमती चीज़ वापस मिल गई हो। अब मैं अपने दिल की बात पायल को बताना चाहता था, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं उसे अपने दिल की बात कैसे बताऊं। बहुत सोचने के बाद मेरे मन में एक विचार आया। जिस समय पायल कॉलेज जाने के लिए घर से बाहर निकलती, ठीक उसी समय मैं गली में आकर अपने बाइक को साफ़ करने लगता और छुप छुप के उसकी तरफ देखता। वो मेरी तरफ एक नज़र देखती, फिर सीधा चली जाती। ये सिलसिला कुछ दिनों तक चलता रहा, लेकिन कभी भी मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं उससे बात कर सकूं। एक थोड़ी हिम्मत करके मैंने उससे पूछा, सुनिए, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अभी टाइम क्या हुआ है? उसने जवाब दिया, अभी नौ पैंतीस ए एम हुए हैं। और इतना कहकर वो थोड़ी दूर जाने के बाद मेरी तरफ मुड़कर देखी। उस दिन मैं बहुत खुश था, मेरी खुशी का ठिकाना नहीं था। एक दिन मैं सुबह जल्दी उठकर तैयार हो गया कि आज पायल से बात करके रहूँगा। जैसे ही पायल घर से बाहर निकली तो मैंने भी तुरंत अपनी बाइक निकाली और पायल के पीछे पीछे चल दिया। पायल रोड के किनारे जाकर खड़ी हो गई और ऑटो का इंतज़ार करने लगी। मैं उसके पास गया और उससे कहा, हेलो, मेरा नाम अमन है, मैं भी इसी कॉलोनी में रहता हूँ। अगर आप बुरा ना माने तो कुछ पूछ सकता हूँ? पायल ने कहा, हाँ पूछिए, क्या कहना है। फिर उसके बाद अमन ने कहा, आप किस कॉलेज से हो? फिर पायल ने उत्तर दिया, सेंट जेवियर्स कॉलेज से। फिर अमन ने बोला, आप बुरा ना मानो तो बात कहूँ? फिर पायल ने कहा, क्या? उसके बाद अमन ने फिर कहा, आप बहुत क्यूट हो। फिर पायल ने उसका उत्तर दिया, अच्छा जी। फिर वो मुस्कुराते हुए ऑटो में बैठकर चली गई। आज पायल से बात करके मैं भी बहुत खुश था। मैंने तय की कि कल अपने दिल की बात पायल को बता दूंगा।
सुबह मैं जल्दी उठकर अच्छे से तैयार हो गया और पायल से अपने दिल की बात कैसे कहूँगा इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करने लगा। पायल अपने घर से कॉलेज के लिए बाहर निकली, मैं भी उसके पीछे पीछे जाने लगा। वो रोड किनारे ऑटो आने का वेट करने लगी। मैं लंबी सांस लेकर उसके पास गया। मैंने पहले उससे गुड मॉर्निंग कहा, बदले में उसने भी मुझे गुड मॉर्निंग कहा। मैंने पायल से कहा, मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात कहनी है। पायल ने कहा, हाँ बोलिए, क्या बात करनी है। उसके बाद अमन ने कहा, पायल आप ना मुझे बहुत अच्छी लगती हो, सच कहूँ तो मुझे आपसे प्यार हो गया है। उसके बाद पायल ने कहा, क्या बोल रहे हैं आप, आपको प्यार वार कुछ नहीं हुआ है, ये अट्रैक्शन है बस, अब आप जाइए यहाँ से। मैं मायूस होकर वापस अपने रूम चला आया और मैं अपने काम पे नहीं गया। कुछ दिनों तक मैं पायल की नज़रों से दूर रहा। मैं सिर्फ अपने खिड़की से उसे कॉलेज जाते हुए देखता। साल का पहला दिन था, सभी लोग नए साल को सेलिब्रेट कर रहे थे। मैं भी अपने रूम से बाहर निकलकर बैठा हुआ था। तभी मेरे सामने पायल आई और मुझे हैप्पी न्यू ईयर बोला। मैं भी उसे सेम टू you कहा। उसने मुझसे पूछा। पायल ने कहा, इतने दिनों से कहाँ थे आप, दिखाई नहीं दिए। उसके बाद अमन ने कहा, बस थोड़ा अपने काम में बिजी था। उसके बाद पायल ने फिर से कहा, क्या आप सच में मुझसे प्यार करते हो? उसके बाद अमन ने जवाब दिया, हाँ मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ और करता रहूँगा, लेकिन आपको ये सब अट्रैक्शन लगेगा। उसके बाद पायल ने कहा, चलो छोड़ो, ऐसा करो आप मुझे अपना नंबर दो, मैं आपसे बाद में बात करूँगी। उसके बाद अमन ने कहा, तो इसका मतलब मैं क्या समझूं, आप भी मुझे पसंद करती हो ना? उसके बाद पायल ने जवाब दिया, आप मुझे पसंद आए इसलिए मैंने आपका नंबर लिया, अब आप खुद समझ जाइए, ठीक है तो मैं अब चलती हूँ, बाय। फिर क्या था, हम दोनों का प्यार का रास्ता एक हो गया। आज भी हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और कुछ महीनों बाद हम दोनों शादी करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको ये दिल को छू लेने वाली प्रेम कहानी कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अगर आपको ये love story पसंद आई हो तो आप इसे अपने पार्टनर तथा अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और जो भी न्यू हमारे चैनल पर आते हैं, अगर उनको वीडियो पसंद आती है, मेरी कहानी पसंद आती है, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल सकें, मेरी वीडियोज़ आप तक आसानी से पहुंच सके। तो इस कहानी को यहीं पे एंड करते हैं। आपसे मिलेंगे एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.